अर्सलाम अलेकुम एवरीबन वेलकम बैक टू मा यूटूब चैनल तो गैसे हैं आप सब आज मैं फिर से आप लोगो को बहुत ही सिंपल और एजी पेंटिंग करके बताऊंगी आप लोगो को एजली पेंटिंग करना जाएगा यहां पर मैं आप लोगो को पेंटिंग का नेम बता देती हूं पहला हमारा रेड दोसरा है गिरेंग करा लोग लोगो को दिखा भी लेह नें उसले कंवलों से हमें इसे एंप इसे चार कमर से हां हमें इस दिजैन को एपकी कि पेंटिंग करना है और यहां पर दो बरस है एक रखन दो नंबर कर और चार नंबर कर लैट प्रस और रॉड बरस और अब हमें यहां पर ब्लाइक लेना है ब्लाइक अनका लगाना है प्लावर के सारे डंटी में हमें ब्लैक लर लगाना है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं हमें दो नंबर कर राउन बरस लेना है उससे हमें प्लावर के सारे डार को बना देंगे ठीक है तो आप लोग यहां पर देखे सकते हैं मैं इस तरह से डार की पेंटिंग कर रही ह अगर मेरी चानल पर नहीं हो मेरी वीडियो पहले बार देख रहे हो तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताके मेरी हर वीडियो आप तक पहले पहुचें और आप लोग परिंटिंग करना सेख आए तो इसी तरह से हमें सारी डार को बना देना है आप लोग यहां पर देखी सकते हैं इस तरह से हमें बनाना है और ब्लाइक कलर से हम बनाने से लावरावथ भी खुब शूरत लगएगा तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें में स्टेप बाइस्टेप सारे डिजाइन के पीजाइन करके आप लोगों को दिखाऊंगे और आप लोगों स्टेप देखें में इसकी पेश बिल ना करें अगर आप लोग इसकेप कर देंगे तो आप लोगों को पैंटिंग समझ में नहीं आएगी इसलिए वीडियो को पूरा देखें और अबहुत ही सिंपल और इसी इस डिजयाइन के पैंटिंग कर रहे हूं, और इस डिजाइन को आप किसी भी चीज सब्सकार डाल सकते हैं, जैसे सूट हो गया और बीलो कवर हो गया, फाधैंड दॉन कर थे जोर बहुति के इस पैंटिंग करना आप कि पेंटिंग कैसे बनी कैसे हुई तो आप लोग ध्यान से देखें इस पेंटिंग को और पेंटिंग करना सीखें तो अब मैं हमें यहां पर लाइड ग्रीन लेना है लाइड ग्रीन से हमें सारी लीप की पेंटिंग कर देना इस तरह से आप लोग यहां पर देखें सकते हैं हमें इस तरह से प्लाइट ब्राश से लिप की पेंटिंग कर देना है, ठीक है, तो आप लोग यहां का देखिसकते हैं, इस तरह से हमें पेंटिंग कर देना, हमें सारी लिप को ऐसे ही पेंट करना है, तो आप लोग ध्यान से देखें और पेंटिंग को समझें मैं बहुत ही अच्छे तरह से आप लोग को इसकी पेंटिंग करके बता रही हूँ आप लोग ध्यान से देखें और इसकी बिल्कुल ना करें वीडियो को पूरा देखें अगर वीडियो को भागा भागा कर देखेंगे तो आप लोग को प्रेंटिंग नहीं समझने आएगी ठीक है तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें और प्रेंटिंग करना देखें और अगर आप लोग पेंटिंग सीखने वालों में से हैं तो वीडियो को पूरा है देखना इसकी बिल्कुल ना करना और अगर आप लोग अगर आप लोग पेंटिंग सीखने वालों में से नहीं है तो तो कोई बात नहीं और अगर है इस पेंटिंग आपको सीखना है तो आप लोग वीडियो को बगाबाबा करना देखें वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छे लगे तो लाइब शेयर और कॉमेंट कर जरूर करना और आपने दोस्तों और पैमली में भी शेयर करना ताकि वीडियो केंटिंग वीडियो को सेंगे साट़ केंने ब्रूइंट लगेंटेंग करना पसंदूर्ट हम przy Infanty debate थीक है तो आप लोग जरूरूर करना इससे मेरी ही पेल्पो जाए कि और आप लोगो को भी पेंटिंग करना आजाए गा तो मैं ऐसे ही बहुत ही खुशूरत पेंटिंग करके आप लोग को दिखा रहे हूं और ऐसे ही और भी पेंटिंग डिजाइन देखने चाहते हैं तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले और आप तक अगर मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं और मैं ऐसी ही बहुत पे सारी पेंटिंग डीजाइन अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हूँ, अगर आप लोग देखना चाहते हैं, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं, मैं बहुत ही एत तरह की डीजाइन ब्लावर पेंटिंग करके अपने चैनल पर बता ही हूँ, तो आप लोग यहां पर ब्लाइक लेना है तो आप लोग को जरू समझ में आएगा हूं इस तो आप लोग को जरूर पेंटिंग अच्छी लगए कि पेंटिंग जरू समझ में आएगी तो आप लोग को पहले अप लोग को पर लेना है तो आप लोग को पहले आप लूग में वाइट अपका से तलह है औरम रख के ने के बाद हमेंठ आप के परोपा से आज़ आप लाइन का देना है और में मुल दो अपर आउप और रचान के बाद. आप में आरे हुआ मुझाल अशलिगा देना होगत है रेड कलर को ऊपा से आउप लाइन का देना है और हुमें उपड के पंकुड़ी को एकड़म सीधा आउटलाइन नहीं करना हमें थोड़ा सा फेला ऐसे निपास को हिलाते हुए हमें उपड की आउटलाइन कर देना है रिड कलर से आप लोग देखी सकते हैं कि अप लोग यहांं से लिंगे और वेन कि और पैंटिंग को समझी अब में हां पर उपढ़ भी हमें सेट देना है अच्छे तरह से और हमारे से शेडिंग अच्छी से होने चाहिए और अगर पैंटिंग शुप जाएगी तो हमारी पैंटिंग इतने से इतनी अच्छी स्थ नहीं हो पाएगी और आप लोग पहला क्लर लगाने के बाद तुरन दोसरा क्लर लगाए और आप प्रें हाथ को फास چलाएं जिससे हमारे प силь सोखें बीच में भी हमें छोटा-हा रिड कलर सह सरकल बना देना है सरकल बनाने के बाद हमें वाइट कर लेना है वाइट कलर से हमें सरकल कि किनारे किनारे डॉड़ डॉड कर देना है करें जो फान करनें के बाने हैं अज.... में वाश नहीं करना है तो detis हमें वाइड कर लगा देना है जिसे हमें रिट कर लगाने की जरूरosit नहीं पड़ेगी कि हमारा लाइवर पिंक कुलर ही हो जाएगा लाइट पिंक हो जाएगा जो आप लोग नहापक देखिक सकते हैं इस तरह से हमें दूसरे फ़लावर की भी प्रेंटिंग कर देना और आप लोग दिःआज से देखें और प्रेंटिंग को करना सीखें यह पहुत ही सिंपल और है और वह बहुत ही इसार बहुत ही खुब शूरत लगेंगा इस तरह से हमें रड़ कलर से आउट लाइन कर देना है तो आप लोग यहां पर दे कि सकते हैं उमिद करते हूं आप लोग को पेंटिंग जो समझ में आई होगी और आप लोग ध्यान से देखें अगर आपको पेंटिंग समझ में आ गई हो तो आप लोग दूसरे इस वीडियो को छोड़ कर दूसरे वीडियो को देख सकते हैं उसकी पेंटिंग सीख सकते हैं और अगर आ नहीं समझ में आया है तो आप वीडियो को अध्याल से देखें और स्पैंटिंग करना इस तरह से हमें आपि रड़ कर से ऐड़ियन खरें अब कर देना है आप मैं इसे प्लावर की इसी तरह से दिखा दिती हूं श्रीसे आप लोगो को पींटिंग करने में अशानी हो आप लोग पेंटेंग करना सिख पाएं अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरू करते ना आप लोग लाइक नहीं करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छे लगता है तो भी आप लोग लाइक नहीं करते हैं इसलिए लाइक जरूर कर देना अगर वीडियो अच्छी लगी पेंटिंग अच्छी लगी और वीडियो को जाद से जाद से शेयर कर देना जिससे मेरी भी हेल्प हो जाएगी और आप लोग को भी पेंटिंग दमज में आ जाएगी मैं बहुत ही अच्छे तरह से आप लोगों को पेंटिंग करना समझाऊं तो अगर आप लोगो को मेरे समझाने का तरीका और पेंटिंग करने का तरीका अच्छा लगा तो वामेंट में जोरूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें तो इसी तरह से हमें उपर से रेड कर लगा कर आउट लाइन करके हमें उपर से नीचे की तरह पे शेट देना है तो आप लोग यहां पते की सकते हैं इस तरह से शेट देना है और आप लोग को किस तरह की डिजाइन पुलावर आप लोग को पेंटिं करना अचा लगता है कौमेंट बम्रक में जरूर बताएं मैं और रफिक पेंट ने यह दर्यौन करके आप लोग को दिखाएंगि तो कौमेंट में जरूर बताएं, अब हमें यहां पर चाल फ्लावर में रिड कलर से सर्कल बना देना है, बीच में फ्लावर के बीच में हमें छोटा सा सर्कल बना देना है, रिड कलर से, सर्कल बनाने के बाद हमें इहां पर वाइड कल देना है, वाइड कल से हमें सर्कल के किनारे किनारे डाड डाड कर देना है, जीशे खलावर बहुत भी बहुत ही प्यारा लगेगा, ऑर बहुत ही खुबसूरत लगए यहां पर डिजाइन,ip लोग आप दे की सकते हैं, तो इस कर सकते हैं आप लोग द्यां से डेकर समझेए है बहुती ऑजी और डिजाइन कर है कर दूल केaza करने बहुत है क्लिफित सकते हैं कि इसफेपटा शेह ब्लिफ्म करना साहशितों साथ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कॉमेंट कर दें, मेरे वीडियो को जादे से जादे शेयर करें, सब्सक्राइब करें, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई पेंटिंग डिजाइन के साथ दुआ में आद रखें, अल्ला अफिर